अगला टॉपिक हमारा स्ट्रक्ट्ट्र एंफंक्शन आप प्रीग तो मैं लास्ट अक्ट्ट्र तक यह पुर्ड लिया था यह अमारे बेहने के तीन पार्ट रूजें अन्य करेक्टर नहीं हो तीन में अपने फोर पेंट में और प्रेंट का थे खांग फिर का वो पेंट न निक ब्रेंट में दो पार्ट में आपके खांग एक आप्डिक लोग और एक फुर्वड़ा स्ट्रक्ट्टर पढ़ते जाएंगे और फुड़ा अलाम से पढ़ेंगे ताकि बास समझ में आ जाए तो कि फुड़ा कठिल सा लोग को लगता है तो पहले हम आपको 4 brain प्रेंगा तो आपके पहले लाइन में ही प्रॉब्लम है आपकी किताब में लिखा हुआ है कि 4 brain consists of 3 part लागि मैंने आपको पढ़ा या 4 brain consists of only 2 part तो आपकी टेक्स्बूक में लिखा उसके नाम सुमें एक का नाम में Cerebrum, एक का नाम में Thalmas, और फ़र्ड का नाम में Heart and Thalmas. क्योंकि मैंने आपको बताया था कि Thalmas का जो Surface वाला इससा, bottom वाला इससा वहाई है. तो मैंसे एक पॉइंट आपसे कहा दूँ कि 4 brain हो, हम आपको दो हिस्सों में पाराएं. एक साथ Cerebrum पार्ट कहीं, और दूसरा नाम देदें हम दायन के अफ्रॉन में. फिर दायन के अफ्रॉन को हम दो हिस्सों में बाढ़ें, एक हिस्सा कहते हैं Thalmas, और एक हिस्सा कहते हैं High Pothel. तो किताब की भी बात हो जाएगी और हमारी विश्वत बची रहीगी. किताब में तीन पार्ट पढ़नें, बात इस जर्थ की नहीं है, सच्चाई यही है कि दो जी पार्ट. तीन पार्ट जो तीसरा है वो आपके ताहर में जिक्र नहीं कर रहे हैं, अल्फेक्ट्री लोग. नोगे मर्बूरी 12-class में होती है न, कि बाॉंड का जया था कि आपके लाइने अंजियादी से डेविएट नहीं होनी चाहिए. इससे आप जरूबस से जाधा कर नहीं पार्ट. तो हमें ऐसे तीसरा पार्ट बहाना चाहिए तो और फैट्री लोग बढ़ा उसके बढ़ा उसके विक्सित नहीं है साथा लेकिन फिर भी उस्तों है ना तो होना चाहिए था पर किताब में नहीं है इसने नहीं बढ़ा इससे देखिए मैंने अपनी बात भी कह ली और उनकी नहीं जाए नाम होगा से रिक्रम के बारे में जान लेकिताब में किती इन कोईन लेकि है प्रक्स तो पहली रात आती है कि सरीपर मदे को पूरे ब्रीण का सबसे ज्यादा वें अ कि रिक्सित पार जैंगी है ने पुरे रिक्सित पार। लेकिन सब्सक्राइब को अगर देखा जाया तो हम दोगों ने जो डियाग्राम बनाया था सब उसमें ऐसे लेटरल व्यू दिखाया तो इसी को जड़ा समझें मैं आपसे कमुसरी अधेली बताइए कितनी है वन या दू और यह अधेली कितनी है क्यों आपने का जोड़ते देख लिया गया हम इधर हो कर देखा अब बताओ कितनी है अधेली तो नहीं देखा तो इसने बताने रहें कि जब दोनों हाथ जहां जोड़ा है वहां को गड़ा है इसलिए बताओ यहां में आपसे कहें दो अधेली है तो नहीं मानों जा कौकर सब नहीं है जर एक है अगर दो दिली जुड़ी होती तो गड़ा हो जहां पर दो चीज़ें जोड़ती है उस जगए एक सलकाई सब्ढ़ता गड़ा सा बन जाता है निशान सा बन जाता है फरो तब confidently कहले जाते हैं Cerebrum is made up of two cerebral hemispy यसे तो पता है तो फिर से बात पूरी हो रही है Cerebrum is the largest part of the brain या most developed part of the brain that consists of two cerebral hemispy लेकर सब फिर से बहीं point देखें जैसे यह हमने कहा कि सर यह ऐसे वाइने जी इस तरह से ऐसे देखोंके तो एक दिखाई देगा सामने देखोंके दो दिखाई देगा लेकिन जब हम इसको खोल के देखने लगे Cerebrum is they are interconnected अभी तो नहीं देख रहा था अम ऐसे मुठी में तो कहां दिखा आपको तेगिन जब हमने इसको खोल के दिखाने कहां कि सर ऐसे देखने लगा यहने बोस एंपल है तो आर इंटर्कनेक्टेड जोडना जो चाहिए ना तभी तो coordination कर पाएगा तो जो इंटर्कनेक्टेड ह अगा यह बंदा अपना अपना फाइबर है नर्व नहीं थेखने से नसमे कैसे नर्व इसताबाल कर सकते हैं तो अपने किताब में जो डैग्ना बना होगा उसमें भी एक मोटा सब्धा ही बना होगा और यह वाइट नर्फाइब जो मैने आपको पढ़ाया ली इसको नर्फ करें क्योंगि जो लाइन हैं अपसे बोलेंगे वह मैं इक हाइपोधिकल डाग्राम बना पालाकर देखा हूं क्यों उत्त हम पर अप से यह क emerreng से मन फोख लेंकि पींग सब्सक्राइब कर रहे हैं अगर कर रहे हैं एक को हम सब्सक्राइब कर रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं कि वो सब्सक्राइब कर रहे हैं तो इसे जोड़ रहे हैं तो आप अब दिखा दो कुछ और रहे थी जोडने कुछ आप ऐसे रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं तो इसका नाम बहुत इंपॉटन्ट है जिसे अब लोग कहते हैं और यह नर्फ इबर का बंदा है लेकिन सब्ध्यान आपको देना चाहिए इस वाइड नर्फ इबर बंदा है अब सेंटर्स पे रहे हैं प्राइब कर रहे हैं नर्फ तर खोड़ डू इन्सकर र manner रीडमटान ऑपी रहे हैं मुंच कर्पस क्यक्व खदर्ण है किंटर्स नाम गजाओ इसमेरिंदेर्श में कर रहे लेकिन आपका रहे पंकr मुंच कर्पस क्यक्र रहे लेड वहुत रहे हैं consists of two cerebral hemispheres consists of two cerebral hemispheres which are interconnected by which are interconnected by bundle of white nerve fibre bundle of white nerve fibre that is corpus callosum that is corpus callosum so we have to use the corpus callosum why are we going to use the corpus callosum अब ये थोड़ा general point नहीं दिखता, जिसके हम लोग को याद नहीं रहता But anatomically भड़ा important point है कि सभी mamans के corpus का लोग समपाया जाता है Frog at least आप जरूर पड़ेंगे, वहां नहीं है तो जाते हैं, exceptions always to the science Protoetheria में नहीं Mammal के शेष्टा जरूर है, लेकिन Mammal में एक ग्रूप है Protoetheria, जिसे केते अंडे देने वाले इस्तन धाले After you know, that is first one, corpus callosum, main इसे ये point जादा मैं Next Corpus callosum Is characteristic of Mammal Is a characteristic of Mammal But, absent in Protoetheria But absent in Protoetheria Protoetheria जिने ना पता हो, वो For every laying Mammal समझे या Acadina platypust समझे यह उनके example अब आप सोच आँगे, इसको जोडने की जरूवत क्या है Corpus callosum पिटना गहर तो क्यों दिश्ती है इस chapter की शुरुवात नहीं बताय गया था यह तो पुरे यहां control and command system है ना मारी हमारे पुरे शही को control करेगा तो माने जे लेफ और सेंगे लेश्फेर को command दे तो राइड वाले को पता तो रहे राइड वाला दे तो लेफ वाले को पता रहे तो इसलिए communication होना जरूरी है तो उस communication का काम यह बंडल करता है अगर कोई information यहां से body को send की जाती है तो वो राइड वाले को पता दे रहे राइड वाले को की जाती है वाला पता दे रहे ऐसा क्यों कर रहे हैं ऐसा इसलिए कर रहे हैं कि उसब जितनी भी आपके पास voluntary activities है voluntary समझते हैं ना और प्लस जितनी आपकी intellectual activities है all is available control of society जहां आपको लगता हूँ कि मैंने अपनी इक्षा से काम किया ऐसा लगता हूँ मैंने सूस समझ के काम किया वो सब सरिप्रम के हाथ है it control अभी तो control and command system के अपाइन ही जैसे मैं इस समय को इसको इस्तमाद बहुत सादा करता है क्योंकि हम जो भी आपके हाँ सामने बोल रहे हैं activities कर रहे हैं यह हम बहुत decide करके कर रहे हैं क्यों मुझे मालून है student के सामने है कोई गलत शादिना निकल जाए कोई गलत वाक के नाम बोल जाए बुरा तो वो गलत हो जाए तो हम अपने दिमाग का भरपूर इस्तवाल कर रहे हैं और अपने voluntary activities ही कर रहे हैं हम वो activities कर रहे हैं जो normal हम routine like में नहीं करते हैं हम इस तरह से दिन चर्रया थोई न पिताते हैं जैसे हम आपसे बोल रहे हैं तो वो सब इसी के पास है लेकिन दूसरा शंदनी इसी के साथ है जिसका जो control होता है वो contralateral होता है Contralateral का मतलब होता है जो हमारा left cerebral hemisphere है this it controls the right side of body और right cerebral hemisphere left side of body को control कर रहे हैं अगर हम अपना हाथ ऐसे उठाते हैं that is under control of this hemisphere और यह हाथ अपने जब उठाया तो यहां से command दिया गया इस वले हैं अपने इस अपने इसे एक तब हमने यह right hand उठाये जेकिन सर इसकी information जब आप वाले को वोगे तो भाया वहाथ उठाये तो इसकी composition करना चलोगे और तभी अगर आप देखें कभी जब हम चलते हैं तो normal चलते बड़ हमारे हाथ ऐसे से move करते हैं यह normal that helps in the balance तो सर सोचे जब चलते बड़ हमने अपना हाथ पहने दिया आदे बढ़ाया तो यह बना जब हाथ आदे बढ़ा right hand आदे बढ़ा किया किसमे होगा left hand तो सर right hemisphere को पता चलता है तो यह पीछे रखता है तो यह पीछे रखता है तो पीछे रखता है अगर पता राच रहे तो यह भी आगी करते है तो चलते बड़ हमारे चलते हैं सुनने में एक पता सा लाग रहा सूचे कितना organized काम रही है कि काम यह कर रहा है लेकिन information उनको दे रहता है घया देख ने हाथ आगे बढ़ाया है अब यह हाथ तो पीछे रखना है वोगे रहती है फिर जब यह पीछे रहता हूँगा तो इसको information दोनों को मिद लाथ है कि अधि पीछे जाओगा और यही आप पात्म में भी कुरा आउनों की तो यह हो हूं, यह पैर आगे पाथा यह प्रूटा रहता गा, फिर यह जब उठता है कि यह रूटा रहता और उठके आगे चला जाता, दो ने एक साथ उठे तो, नहीं कर सकते का हूं, यहीं कॉदिनेशन है, तो जो गॉपस के लोसम आप कॉड रहे हैं, यह दो तो अगर राइट साइड का पार्लासिस है, तो विच अप्टा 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 पार next its control is its control is contralateral contralateral that is iska matlab jani left cerebral hemisphere left cerebral hemisphere right side of the body right side of the body and y se versa y se versa ka matlab dimaag naga ke samaj ki point means right side of the hemisphere left hemisphere left hemisphere so just point rolling now and one more thing जैसे हमारे पास 2 cerebral hemisphere हैं, लेकिन समाने देखती में अगर आप देखें तो उसका left cerebral hemisphere जादा विक्सित हो इसलिए हमारा right side वाला हिस्सा जादा विक्सित होता जाता है और strength, power, right side से जादा लगए यह अगोस्ती दर राइट है क्योंकि हमारा left cerebral hemisphere विक्सित साथ लेकिन अगर पुरी बच्चा ऐसा प्लास से बैठा है जो left handed है तो सर उसका right cerebral hemisphere विक्सित हुआ होगा अबी वो left handed उसके मामी पापा ने प्रयास किया होगा कि हम इसको right handed कर दें तेकिन सजय से पापा मुड़े होंगे फिर वो अपने left side में आ देख लिया कि सब इधर से वो कुछ नहीं effort कर पाता है इधर से कर रहा है और smoothly कर रहा है कि अधर आप left handed है और बगर में right handed है तो हाथ रोलो का पास्वार को रहता है या थोड़ा होगा अच्छी लेकिन वो disease नहीं है आप बड़ा दूरी पैठे है तो कोई दिक्कत नहीं जिसके जो बच्चे प्लास में जरूरोंगा होती है तक बड़ा कॉमन भी हो गया है तो सर यह उनके एक प्रकार की डवलप्मेंटर चेंज है इसको बिमारी नहीं की जाती है इस कंडिशन को मैंसे निस में जाती है लेकिन यह आपके मतलब करने है सिर्जे जटाना था कि हमारे यांद दोनों से एक बड़ाबर विक्सित नहीं है लेक्स कोई जनरली लेफ्ट सेरिपल हमेस्पेर लेफ्ट सेरिपल हमेस्पेर इस मूर डबड़ा इस मूर डबड़ा जो हमेस्पेर जनरली हमेस्पेर णा स tätäगकेर जो हमेस्पेर पिर जनरलिपने है जनरलाब माहर सकना सबकर भीच करिए तो वो धीरे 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 पता चलने लगता है, पैड़ा होते वग कोई नहीं जानता कि बच्चा है लेफ्ट है या राइड है, जब पढ़ने लिखने की बात होती है, अपनी वॉलुंटरी अक्टिविटी जब करने लगते हैं, शुरू के एक दो साथ तो माबाप में मदब करते हैं, तब हमें पता चल जाता कि लफ्ट है या राइड है, या राइड है, ये साइंटिफिक रीजन है, इसलिए इसमें कोई श्कडखानी नहीं करने चाहिए, कभी-कभी जो शुरूबात वाली टीचर्स होती है, नर्सरी केदी वाली, उनको बड़ा इस रहता है, वो केरी शर कहिए, तो उनको ये लफ्ट वाली और राहट में करने चानवत करते है ब्क जा से हाथ हमें सबफ़ाए न सब्क सिकावाली तो खीओ, जैसे लेफ्ट हम पादा प्रणा प्रणा है, ये जैसे लेफ्ट वाला फिर उडा दिया, छोटे बच्य को बार-बारा आप उ तो उनको ये साइन्स की बेसिक जानकारी नहीं होती है, जिस तो उनको कॉन्पिटेंस होता है कि उड़ा दर क्या हम लाफ को राइक है, ऐसा है। सर इसी जिर में मैंने सिर्फ एक पॉइंट आपको बढ़ा है आपने नहां दिया हो। मैं सिर्फ कॉर्पस कालोसम बढ़ा राता और उसको महत उड़ा राता। तो कि अगर कॉर्पस कालोसम नहीं होता तो शेयर ये वॉलिंटरी जो मेंटल अक्टिविटीज आप तहर पार कोडिनेटेट मैनर भी नहीं है। कितना अगराइज तरीके से जो में अपने बॉड़ी अक्टिविटीज कर लेते हैं वो सर्फ दो लेट राइट साइट को मिला के वो इसी के पिर साथ अब दूसरा शब देखें जो हमने ये पढ़ा कि हार से रिबल हमस्फेर के अंदर एक वेंटर के होगा तो फर्स और फेलिकल अगर आप देखें तो साथ इनके फ्लोर पर एक बंदल अफ में अचा नाम चाहते हैं उसका नाम है का कार्पोरा स्टैटा जाना चाना सिंगलर उपार सिस्टाटम के दितने इस हैं चाहिए अब बंडल अपन फाइबर इस प्रिजेट एब लॉड अपीच पैर से स्वीच जान भी सब्सक्राइब नगे इनका नाम तो नाम तो क्मुणिकेशन था दोनों का इनस्टिंग्टिव भिवएवियर बहुत सारे ऐसे हमारे भीवियर होते हैं, जिनके लिए हमको ट्रेनिन की जरुवरत नहीं परती है हम सिखे सिखाए हो अहीं सबसे सरर अलेक्पल जब जाह पैदा हुछा है आँन्ध कई बार कहा हां मा जैसे ही निप्पिल को उसके मूँ में लगाती है और वो मूँ तो सकल करना शुरू करती है किसने पर नहीं दिया आपको तो यह तो आप सीथ करें यह इन्स्टिक्टिव भी है जन्व जापकर्शन समझभाएं पर रिख्जाम करते हैं हमारे आखे नहीं खुली उतनी तईवार चिपकी सी रहती हैं फिर भी कोलस्ट्रम की चक्र के जल से जल मा आपने चाथी को लगा दी उससे और तुर्ण भूं सकल करना शुरू करते हैं यह नहीं कहते हैं मैयाग आपू इधर देखो ऐससे सब लिख जाती है ऐसा कोई नहीं कहता तोर्ण जैसे इन इक्टल में ग्रॉप मों में आई नहीं हम देर रहे हो चलाना से हो दूसरा एक बड़ा इंड्रेस्टिंग एक्जाम्रिक्स को कई लोग सहमत नहीं होते कोड्शिप कहलाता है कि अपने अपोजिट सेक्शुल पार्टनर को सब प्रपोस करना और सेक्शुल को हर मेंबर में हर स्पिसीज में जहां सेक्शुल रिलेशन है वहां पर हम हमेशा अपने अपोजिट सेक्शुल पार्टनर को प्रपोस करते हैं ताकि हम एक सेक्शुल को करसा इस ही को नाब देते हैं जो पोश है इसे हम लोग हिंदी नदर नहीं हो जाए दान इसे कहते है प्रणाय निविदन प्रणाय का मंतब यही होता है कि प्रपोजल फॉर्ड़ सेक्शुलिपश्ट तो इसको कोई नहीं सिखाता है और आपको लगे का ऐसा क्यों है हम दुश्ट सीखते हैं सब पैदा होते हैं तो हमें जानते ही नहीं है सेक्स को नहीं सबस्क्रें लेकिन जैसे ऐसे बड़े होने लगते हैं तो हमें आसास हो जाता है ज़िवार लग वाय और फिर पिक्चरें देखते हुँए कहानियां पड़ते हैं, फोटो देखते हैं, तो धीरे-धीरे हम समझ जाते हैं कि एक सिनोमना है, तो आपनोंने सीखा तो भी, चलवाज आपने सीखा है, पुछ तो ने कौन से पिछर देखी देखी? देखी कोई देखे, तो चौहे ने देखी कोई पिछे, तो आप लाग इने कुटा गेका होटे होगे, वर B-C-R पे चलती होगे तो फिराय बैटी है, जाम पैसे देख साहां मैं, नहीं देखते हैं, अगर मानने सामें, तो चौहा भी छुपके देख साहा होगे, तो सर, आसक हैं बच्पन भेरां नहीं होते हैं सब्स क्षिए हो सक्राइब हो बच्पन वोटे हैं सब्सक्राइब हमारे था हर्मूनरी नाहीं होनहीं है दरी कुरू सोंहारी सबाते हैं तो हमारा युटक्तिप्स 206 अघ्रिखशं बड़ताे हैं सिγοखताइं sneeze देडी के उन भी इसो के लिए है लुद excessive होता है औरulkंण के अंदर इंस्टिप बहाए हुआ है कि सामने वाला जो व्यट्टी है उसका intention क्या है वो उसके बारे में अच्छी सूच रखता है या बुरी सूच ये इनके अंदर एक instinctive behavior होता है अब इस behavior को ये hide करके रखती है या यूज कर दो तो नड़की को पता चल जाता है कि जो सामने व्यट्टी या ने है वो क्या सूच तो इसने बहुत साई नड़कियों को अगर इतना सा भी hint मिल जाता है कि सामने वाला व्यट्टी हमारे बारे में गलब भावनाय रखता है तो वो दो रखता है और जो अपने instinctive behavior का इस्तमाल नहीं करती है वो एक कड़ा मागे बढ़ जाती है और उसके साथ कभी कभी कुछ दूरा भी है यह स्टेट्मेंट हमें लड़की नहीं है इसने इस चीज को आप अगर कहें कि किसी भी इस प्रेकार की समाजिक पुरिती के लिए सिर्फ बहुत जिम्मेदार हैं ऐसा नहीं है हम लड़कियां में बहुत सारी जिम्मेदारी इसको लेना चाहिए हम यह जानते हुए भी कि सामने वाले का भी है हमारे पती अच्छा नहीं है फिर भी हम उसकी तरफ आगे बढ़ते हैं बहुत साए नर्कें ऐसी होती जिनके साथ कभी कुछ गलत नहीं होता है क्योंकि उन हमारे में हो तेंख शारी रगियां समझ को अब उसे आप यूज करते हो या ना करते हैं तो कई वार हम उसी भी हैवर को नजर अंदाज हम छोड़ो कुछ नहीं होगा और हम शायक किसी गलब स्टैप्र भी चले जाते हैं जब बुना हो जाते हैं तो लगता है कि सारी अबुना हो आप था ले घर जाते है ये दूसलाशलब हागा समय जाता लेराओ। एंगीं फेम तेंसे ृबता है वाधा हम्ने बस अन्याद कर लुका अंदा फोर्फ इच पाराशीट ऐच पाराशीट और डंडल भीर अ बडंडल भीर इस प्रिज़ यस प्रसेंट ये कार्पोरा प्रप्रट कर्कुरा प्रक्रप्रक्रीमौ Responsible for Responsible for Instinctive behavior Instinctive behavior ना सब में आता हो तो जन्म जात लख्षन लिखिए Instinctive behavior Example के तोर तें Suppling दूसरा exam के लिए Court shift Court shift दो point हो दो अब जड़र आप तीसे point के दर बढ़िए जैसे जो अब सरेग्राइब हमिस्पेर आपको देखना है तो कैसे देखना है ये वालेजियन माना सरेग्राइब हमिस्पेर आपको देखना है और पुरा बढ़ में तो देखना है तो जो सरेग्राइब हमिस्पेर में पेरिफरल पार्ट है गौर करें जो पेरिफरल पार्ट है इस वाले इससे को नाद देते हैं सरेग्रल कॉर्टेक्स हमेशा देते रहे हैं जैसे आपके सेक्शन काटा होगा सबसे पहले कोटेक्स पड़ा वीश में पड़ा कभी ऐसा पड़ा कोटेक्स बीश में कर दे नहीं कोटेक्स को हम अगता भी एपेरिफरल रीजन तो यही कहने जा रहे है परिफेर पार्ट of the cerebral hemisphere is known as cerebral cortex तो यह ज़िस अना माथ राखना हम यह cerebral cortex लेकिन cerebral cortex की surface यह र कर दे तो इसकी सर्फस देखेगा कि ऐसी हो दी लाइने इस ऐसे तो इसी तरह तो यह जो घुमाओं में आपके कही सारे बंडिये बन रहे हैं इनको नाम देते हैं संपाई और जो उभार बन रहे हैं इनको हम नाम देते हैं काई रहे हैं फिटसे सेंटें बोड़ा है The peripheral region of the cerebral hemisphere is known as cerebral cortex मैं नाम देगू तो यहां से लेकर यहां तरका हिस्सा यह cerebral cortex का लग यह आप कह रहे हैं कि सब cerebral hemisphere में जो सबसे periphery की तरह रहे है तो उसी को नाम दे रहे हैं cerebral cortex फिर कहना हूँ surface of cerebral cortex is highly convoluted due to सर्काई रहे गाया सर्काई रहे गाया सर्काई रहे गाया सर्काई रहे गायाई आप देख पाएं कि सब इस तरह से उठता होगा तो हमारी तो रूफ है इसकी कोई तब नए तरहीके के रूफ होगा और इसको उनका नाम देते हैं neopalium new का मतलब नया और pallium का मतलब होता है roof नई छट बने जैसे अगर hall की छट है कि सीदी तो इसमें हम अगर ऐसे ऐसे डिजाइन करादे तो गोगे बढ़े नए डिजाइन की छट बनवाएं हो तो रूटीन छट तो यह ऐसी होती जाइन सब्चे की छाइब आप रहा हो तो यह अम ऐसे ऐसे अगर convolution करादे छट में बने छट हमारे नीचे आजाए यह ओठेज़ए तो आप देखूगे तो काई बहुत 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 दाइन कार दमाने नहीं आटाइसी दमाने तो बहुत देशन है new अब सेंटेश पूरा बोला फेटी अब सेंटेश पूरा बोला फेटी The peripheral region of the cerebral cortex is known as sorry cerebral hemisphere is known as the cerebral cortex its surface is highly convoluted due to presence of sunshine and gyrae and form neopentine फिर एक point और आपके पास है कि अगर आप brain पर रहे हैं तो brain में periphery की तरफ grey matter जो पर आप अपने सेंटेश पर non-metall तो जो peripheral part इसको आपने cortex कहा है तो आप इसमाँ हमाँ मदद कर सकते हैं कि सरय हम पर brain matter ही हो क्योंकि peripheral part को ही तो आपने सेंटेश पर cortex कहा है तो इस जगर पर धेर सादा आपके पास brain matter तो इसका मतलब जो आपने किया उसे surface area ही तो बढ़ा होता तो grey matter जादा आपके ले जाएंगे इसे ये पूरे peripheral part में grey matter जादा से जादा और center वाले इससे में तो आपने लिखा था कि brain में white matter होता है ये center वाला part था ये ये spine quad में बढ़ा जादा spine quad में कहा था grey matter जीच में आजादा और white matter जादा अब sentence पर पुरा होता है center पर बोल रहा हूं फिर लिखा किसी भी cerebral hemisphere को आप देखें उसका जो peripheral part है बाहर बाला part है उसे हम cerebral cortex को पिर कहने cerebral cortex की जो surface होती है वो काफी जादा घूमाओदार होती है जिसमें बहुत सारे सरकाई अनिकर्थे उभार यहीं काईरा ही पाये जाते हैं जिससे नई प्रतार की छट नजर आने लगती है which increases the surface area अब यह ऐसे बनाया होगा तो surface area बनाया होगा और बिलाईया और यह हम जानते हैं कि cerebral hemisphere में periphery पर green matter होता है तो इस convolution का फाइदा क्या हुआ accumulated large amount of green तो यह हम पर यह जो green matter आपको होगा यह जादा नजर आएगा और green matter अगर जादा नजर आएगा तो लोगों का मानना है जितना जादा green matter उतनी जादा intelligence कहते हैं सर्वेक्ति के पास जितना green matter होता है उतनी intelligence होता है हाला कि scientifically explanation नहीं है science का कोई ऐसा reason हमने पास नहीं जिसे हम यह कहले जाए कि grey matter अगर जादा होगा तो intelligent जाएगा scientifically मैं बताऊँगा यह तो लोगों का मानना है कि जितना जादा grey matter है तो जब आप लोग कमजोर number कम पाथे हैं तो अपने target से यह कहते है अधे पापा वो ना ऐसे ही शुरू से बहुत गुद्यमान है अगर बताते हैं कि भग्वानमस को बहुत जाए अपनी गर्ठी चिपाने इंसान इधरती पर सबसे चाला जानगा वो अपनी गर्ठी एक्षप नहीं करता हर गर्ठी का उसके पास एक जवाब है जवाब के number कम आते हैं किसी बच्चे जादा आते हैं इंबॉर्म intelligence की हम तो सरेंबॉर्म नहीं सरेंबॉर्म intelligence नहीं महुत ज़रा सी इतनी नहीं होती कि आपके नंपर 2 आया उसके 200 तो इसमें ये वही सब्सक्राइब कि भग्मान ने उसको ग्रे मेंटर जाधा दिया तो हम क्या है जबकि इसका इंटरिजन्स से कोई सीधा विस्ता नहीं परिफाल रीजन परिफाल रादिए परिफाल रीजन अविस इच अपर फघसवे छंसर ऑफ चेरिबर हमिसफेर इससेडर वातिस Cerebral Cortex Next Surface of Cerebral Cortex Surface of Cerebral Cortex Is a highly convoluted Is a highly convoluted Convoluted means Buma Due to Suntry and Hyaline To form Neopalium To form Neopalium That is mean Increases Surface area Increases Surface area Next Cerebral Cortex Accommodate Greater amount of grey matter Accommodate Greater amount of grey matter Periphery periparate Purana line Grey matter Cerebral Cortex Initial thought It was just that As a few people Convoluted Who Contest It's just that Inicial thought Inicial thought Inicial thought This Inicial thought वो आस्टेलों पिछाकर से लेकर जो हम ओर मेन कर पहुंचते हैं, हमारे में सलकाई और गायराई में गजब का चीड़ है, तो हमें सीधे तोर पे यहीं लग नहीं लगा, बाइ सलकाई गायराई बढ़ा, तो सरसरिया बढ़ा हुआ है, और सरसरिया अखर मेना बढ़ा, तो जाहिर बढ़ी होदे गीमेटर, तो इससे सीधे तोर पे जोड़िए, यहीं टाहिल चाहिएूए, कि अधिनλάत से पी तयोट को अधिन प्रॉट विसके घ्यर टगर कर है। और हेले एले अधिन गयुए पहल जी हो जागो इसलोग इस दॉछा ए disp हैंग इसलोग जोग उस दोगे ओ इसलोग हो व्हाद दॉंगे कि जे तो यह तो बात पुरानी हो गए एक है, इस सेंटेंस में कोई कॉड़ है, यह तीसरा सेंटेंस था, आप बनाएंगे हमने ख़रेक तीन सब्सक्राइब बढ़ाएं आपको, कॉर्पस के लूशन, स्प्रेटा, और हम सेरिबर कॉर्पस, अब ज़रा सेरिबर कॉर्टेक्स हो द नमबर टू कहलाता है, मोटर एरिया, इरिया बोलगा होगा, फाइबर नहीं होगा, यह तो के अदर हूँ, और तीसरा कहलाता है, असोसियेटेल एरिया, हम इसको फॉंक्शनिल याधार के सेर्फल कॉर्टेक्स को तीन हिस्सों में बाच सकते, एक कलाय का सेंसरी एरिया, ए कलायग्रम होता है, जब हम पैदा होते हैं, तो हमारे पास असोसियेटेल एरिया तपरीबन निल हो, तो जादा डबलब भी नहीं होता, लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते चले जाते हैं, हमारे पास असोसियेटेल एरिया जुड़ है, वो विक्सिफ होता है, तो लेज़ी तो सेंसरी इंफॉर्मेशन थे वो सेंसरी अर्या करता है तो इस वाला यह सवाल आता है असोस्री अर्या को दीले धीले यहीं विट्षित होता चाला थे कि यह संसरी नहीं होता है तो सिर्फ उसे कहते हैं कि संसरी इंफॉर्मेशन पहुंचीएं वो जब यहां रिसीप करता है तो उसे इंटर्प्रेट करता है इंटर्प्रेट समस्ते हैं निश्क से नतीजा नता है जो सेंसरी इंफॉर्मेशन आती है वो सेंसरी इंफॉर्मेशन को इंटर्प्रेट करता है और यहीं इंटर्प्रेटेशन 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 इसी को आप इंटर्प्रेटेशन करता है तो पैद दीरे दीरे आपके ब्रें का विकास होता है तो उसे आप कहते हैं से हमारा बच्छा इंडेलिजेंट होता है किसी को हुआ कि आज मढ़ी आज ही पैदा हुए और शाम को पता चला कि आप बहुत इंडेलिजेंट है कि आज इसे कौन सा कार्णा माप कर देंगे कि सुपह पैदा हुए शाम तक आप इंडेलिजन पोशिद हो जाएंगे जो कुछ में ऐसे mix सभी आ इसे में चाहिए शोन नाम मता दिय रहे जो कि इंडेलिजन करते हैं जो इसे कैंशे हैं जो इंडेलिजन करते हैं पर हम इंटर्पेट करते हैं, फिर नगभाव में से जितने अनुभाव आपको याद भूते हैं, सर्फ उन पर आप इंटर्पेट करते हैं, और फिर तीजना एक फैक्टर होता है, विल पावर, एक्सप्रियेंसेस, मेमोरी, विल पावर, और पी कई फैक्टर हैं, बट आपके 12-13 की बाते हैं, इन ही तीन चीजों पर अधारत हम इंटर्पेटेशन करते हैं, और जैसा हम इंटर्पेटेशन करते हैं, सर्फ उसी के अनुसार हम मोतर इंपर्सस जनरीट करते हैं, हम अपने रिस्पोंस वैसे ही शोगरपे हैं, जैसा हम इंटर्पेट करते हैं, हम सड़क पे आपको मिल जाएंगे, तो आप पहचान जाओगे, इंटर्प्रेट भी कर दोगे, कि ये हमारे सर्फF, तो तुरंद रिस्पोंस भी करोगे हैं, हाल, हैलो, इस्ट ऑसी bी करोगे हैं, ले लेकिन आपकी रिलेशन क़ी तो रिचान लिया तभी तो हाई हेलो करती है नहीं करती है तो इन्तरप्ड संड़ा है जब आपने मुझे पहचान लिया तब ही हाई हेलो का Κैली नहीं करती ही चत्व अपर दिर सिफक information को receive ग़े, जो मोटर इंपर्से सघफे और गपर और को चुन रीट लेकिन ऐसोचेटे अरी या वो या होता है, जो ना तो सेंसरी होता है, ना मोटर होता है, बड़ा या होता है, It is the area of interpretation, or intelligence, that is because of experiences, memory, and will. मैं बड़ा स्कार्ण एग्जाम्टल है, experience का मतलब समझते हैं, यानि वो चीज आपके साथ पहले हो चुकी, वही तो अनुभा होता है, मैं देख के होता है, नुभा और सुन के होता है, या फिर हमारे साथ वोगटेश होता है, कभी कई लोग कहते हैं, अपने ममी पापा से हम संपर्पने रहते हैं, तो कई सारे वो अपने लाइफ के अनुभा हमें बताते हैं, तो हमें अनुभा ही तो देते हैं, अगर हम उनके पेस्जादा करते हैं, तो हम उसे accept कर लेते हैं, आपके जमाने में ऐसा होता तो experiences का मतलब जिनके आप go through हो चुके हैं वह यंग हो है आपका इतनी बड़ी life में आपने 12-16 साल जो भी आपके case है इसमें कुछ तो नहों किया हुआ समाजी जीवान को देखें अब मारीजे मैंने एक सवाल आपको दिया अब देखें के तो यह है तो वू सवाल करो कि आप मुझे देखें हैं तो आप कहों के नहीं सब करो हम बताते हैं क्योंकि हमें सवाल ही नहीं समझ में आएगी क्योंकि I have not experienced this for physics या हैं तो मेरी मेमोरी मेरी देखे क्योंकि 25 साल होगा फिरिक्स पढ़े 25 का 20 साल हो तो पढ़े इंटर के बाद तो पढ़े जो तो सार इतने सालों में हमारे जो अनुभा होते अपने रिपीट तो किये ले क्योंकि अनुभाँ को अगर आप रिपीट ना करो तो मेमोरी लॉफ हो जाए और वो अनुभाँ अगर आप रिपीट करते रहो तो वो मेमोरी में बना रहे तो मैं वह सवाल देखूँगा मैं शुरू ही नहीं करूँगा तो इंटर्प्रेट नहीं कर पाऊँगा तो मोटर रिस्पांस करेगा नहीं तो हमारे ख्रीज के सब्सक्राइब जब उन्हों से सवाल पूछ नहीं आते थे तो कहते थे हम बताएं जी इसा पर इसे हो सकता आप हमारे गुरू जी हो बताओ क्यों के में हम बताएं यहरा लेकिन आप सवाल करें जहां बहसों वहां बताएं एंटो में कि समझ में आये थे तो करें तो कहते थे आईज साफरे बदाना अगर अशे से पास सब़क्ताओ यह समझ बताओ सब्सक्राइब खुण कहते हुआ है वह कहते हैं कि एचल्व में में काइए अगर ऐसा सवाल आपके सामनेगा दियो एच तरह का सवाल आपने कई ताह ना का सारी सह सै तो सर अगर एक कथिन सा सवाल देसको, आप सो कॉल आप एक जहा कथिन मांगे, वो लाकियम आप सामने राख देखे, आप सुरूप करो, तो सुरूप कर लो, नहीं कर से, because you have not experienced about that. तो जतकर आपके पास interpretation नहीं होगा, आप motor response कर ही नहीं से, अगर आपने गलाथ interpret कर लिया, तो motor response गलाथ होगा, और answer गलाथ होगा, सही interpret कर लिया, तो motor response सही होगा, और answer सही. अगर आप समझे हैं? और इसका मतलब सबसे ज़्यादा इन्हीं दो चीज़ों कर देखे, experiences और नहीं, और experiences आते हैं रही जिएंसे. कोई मा के पेट से कुछ सीथ के नहीं आता है, सब हम यहीं पर अनुभाव करते हैं, और उसे हम बार बार रिपीट करते हैं, तो हमारे जबान पर हमारे memory में तुरंट रहता है, question आते हैं, हम तुरंट आशर कर देते हैं, लेकिन पढ़े होगे, अगर आज महीना हो गया, तो याद ही नहीं आता कि पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था, राज भर में आपको intelligent हो जाए ऐसा नहीं हो जो बच्चा प्लास में intelligent जादा नजार आ रहा है, question देखते ही तुरंट आपके सामने solve रहता है यह teacher भी है, तो बच्छा only because of experiences, आपके teacher आपके सामने व्यानी क्यों बन जाता है, because of human experiences, about such type of questions, जो सवाल आपके उससे पूछने आते हैं, उस तरह के सवाल का रुबा हमारे सामने से कई वार भोच हो रहा हूँ, memoriam अगे रहता है, तुरंट मैं interpret कर लेता हूँ, और तुरंट मैं को बता लिता हूँ, आपके सब्च्छी बढ़ बढ़ बुद्यमानी, तो सारी बुद्यमानी इसी हूँ, खाले जुम्धी पर बुद्यमान हूँ, तो कहां मारे बुद्धी चली जाएगी? नहीं, पर तो अगया है, तो बहुत बेखोफ है, तो हम अपने सब्जेक्ट के एक्स्पिलियेंस की बाह करें, तो हम इंटलिज होँ, क्या है एक्सपिलिजन्स की साथि हैं, उस चीज़ की लिए जो आप काम दूना चाहते हैं, जितना जाधा आपका एक्स्पिलियेंस होगा, जितनी ही आपके मेमोरी में बना रहेगा, सर, वही आपकी इंटलिजन्स कहलाएगी, मैं एक topic में, एक subject में to intelligent हूँ, क्या हर विधा में बना intelligent? नहीं हो सकते हैं, कोई नहीं हो सकते हैं, यह वास्तरी केड़ा लिए जो बच्चा आप class में नजर आ रहा है सबसे अच्छा, उससे आप देखिएगा, उसने कई बार इसको पढ़ा होगा, चाहे एक साल में ही चार ब और अपने आपको feel करते हैं कि हम comfort, समझना भी लाएं? एक बीच मचा है willpower, इसमें willpower का क्या रूल है हमारी interpretation, इसमें rule है, इसमें कई बार आप option देखते होगे, कि मैं लगता होगा 2 सही है, अब यहीं पर willpower का हमार, जितनी अच्छी आपके willpower होगी, आपको लगता तो या तो इस अगें related दिदावा memory, यह हमारी memory पढ़ने पर करता है, अब memory हमारी अगर थोड़ी weak पढ़ती तो willpower कमदोर होगा, और लेगिन अगर memory strong है तो दावा पर लागता, तो सी ही होगा, आंसर नहीं देखुआ, अच्छा परिदा, ऐसा भी कहीं बार होता, हम दावे के अगर बारता चले रहे हैं, उस associative area को किस प्रकार के experiences आप दे रहे हैं, उस field का intelligence मत बढ़ता है, अगर आप need के exam की त्यारी कर रहे हैं, तो अगर आप नीट के रिफरेंस में इसको develop कर रहे हैं, तो उसके अनुमों बढ़ा हैं, जही के त्यारी कर रहे हैं, तो जही के reference में से experience दीजे, आप अगर दुसमें दुनिया बर की और चीज़ें अनुमों में देते चलें यार, तो उसका कोई रोल नहीं है नीट, इसलिए आपके intelligence कमजोर है, क्लास में कोई बच्चा कमजोर है, उसका अनुहर नीट के प्रकी कमजोर है, पढ़ा कम रहे हैं, तो वो यही क किसी और फिल्टर बार करी देखें बहुत इंचलेट अनुहर नहीं है, इस दिवादे इंटो थी एरिया, Cerebral Context इस दिवादे इंटो थी एरिया, 1. NUMBER ONE, SENSORY ARIA, SENSORY ARIA, CENSEY ARIA, RECEEBЗ, SENSORY IMPULSES, receives sensory impulses from different organs number two motor area motor area generate motor impulses generate motor impulses two different organs two different organs next associated area large area यह समय के साथ बड़ा होता जाएगा large area that is neither sensory nor motor neither sensory nor motor but represent area of interpretation represent area of interpretation next it represents intelligence it represents intelligence because interpretation depends on interpretation depends on previous experiences previous experiences memory and will power and will power एक और बाप कर रहे हैं कि जो interpretation है that will affect the motor जो motor आपके response है उसको कोई तरह से पहल हो करता है जैसे हमने सामे वाले को देखा हूँ और हमने इंटर्पेट किया है कि हो हमारे mama ji for example तो हम तुरन जोखे पांच हो लेगे लेकि नगर हम कहचायें ने पाई mama ji तो हम नहीं motor response करेंगे हम दर्वाजा बन कर लेंगे वही आपापा होंगे तब आई अब अर्ची दार्मिक ले दर्वाजा थोई ना खोल देंगे आप ना उसको hello high कहीं तो जब आप इंटर्पेट जैसा करेंगे वैसा ही तो motor response करेंगे इस प्रकार के एक्सपरियेंस आपके होंगे इस प्रकार के संसे इंटर्पेट कर लेंगे जन्दी इंटर्पेट कर लेंगे और motor response रहता होगा तुवर्स एकुड़ेसी इसके आगय अगय हम पढ़ें तो हम यह जो एरिया है आपके सेर्फिल हमेस्फेर में शो करेंगे तो मैं इधर शो करेंगे तो मैं आपके सेर्फिल हमेस्फेर को शो करेंगे मैं ठेहनी का रहा हम आपको सेर्फिल हमेस्फेर सही बना तो अभी तक तो मैं खाली खाई को थेड़िकर कर रहा है तो देखिए आप जो हमारा सेर्फिल हमेस्फेर है फिर वैसा नहीं है जैसा हमने आपको यहां पना सेर्फिल हमेस्फेर देखा दें तो नाइस यह चाल लूप में बटा होता है एक सेर्फिल हमेस्फेर में बटा होता है यह बड़ा असान सा नाम है अगर लेक्रोसाइट से आप ऐसे हमें देख रहे हैं तो यह इस थी तो यह हम पर जो सबसे आगे की तरफ यह बना लूप कहलाता है फ्रेंट का लूप वही नाम है जो टेंडे का भी रख्यों आप यह बना लूप कहलाता है पराइकर लूप यह और यह तैंपल है तो हम आपको इसमें नाम बताना चाहते हैं कि साथ देखिया हम आई आग क्यासे क्यासे कौन से लोग में तो कौन सा एरिया हो पर अपनी ध्यान लीड़े पर हैं हमारे पास पांच सेंस ओर्गन हैं तो बहुत सार लेकिन बोग रसेंटर ओर्गनाईज होके से पांच ही तो पर नहीं है कि काम और इंट्री और फैक्ट्री तुम आइस और इसकी तो इन पांचों के यह संसरी अरिया हमारे से बदल हमेस्पेल में होना चाहिए यह को काम में हमें स्ट्रेयर के कॉटेक्स ओर पाइफ है होना चाहिए तो हमारे पास विजन का जो सेंसरी अरिया है बुरी अना उता है यह स्वाल जब आएगा तो छाली नाम लेकिए पूँछाएंा आता है वीजूल सेंसरी इरिया इस प्र Drama कि यह ओक्すिंप टन्दोर इसका नाम बभे रे रहे हैं दो âu हुण विजूल सेंसरी ओंडे आ विजूल सेंसरी शेंडिया कुआ कि इसी के भगे ça कि जस्ट जो विजुवल संसरी एटिया है इसी के भगन में विजुवल् of Cityव आंशुसीएटेड लिम् फैर्ग करता है हैं पेंचांटा है अपना इलźुवस्त फैर नले से देखा और याद हो एक बार देखा दुबारा कभी नहीं मिले ख़ित कि अगर हमने उसको कई बार देखा एक तुरंट पेचाल जाए जैसे माने जिए कोई बच्चा आया जुलाई में और उसके एक दिन पढ़ा और उसके बाद चलाई तो शैदो मुझे भूल क्या होगा मेरा चला क्योंकि आट महीने से उसमें देखा ही लेकिन चुकि आप तब से लेकर लगातार रोज रिवीजन ही तो करता है आप इस चेहरे का रिवीजन इतना जादा आप शार चुके हैं दो दो घंटे भी जाए जैसे यह चेहरा थोड़ा बगल के भी आपके सामने आएगा दस साल बाद तो बहुत बगल जाएगा और यह अगर यहां क्योंकि जै पर आपने एक बार देखा अच्छे मैंने के पहले तो शाहिब ना कर चांद आएगा यह इंकर दो फेजोन की बाद नहीं तो फेस्ट वालना ऐसे ही यह सेंसरी टेस्ट एडिया थेडाता है अब मैं इसका असोशिट एडिया नहीं बनाओ इसी के बगल में उता है हर सेंसरी एडिया के पीछे बगल में उसका जस्ट असोशिट एडिया हो तो जिस स्वाद को आपने पहले चखा होगा सिर्फ वही स्वादा बता सकती है और जो पहली बार खा रहे होंगे तो वहां में था लग रहा है तो खटा में नहीं क्या साइज स्वाद नहीं होगा जब आप वही स्वाद चार्चाय बार चक लोगे तो जान जाओगे इसका स्वाद ऐसा हो यह इंटर्पिडिशन एक वह बड़ा इंड्रस्टिं शब्द कि देखे टेंपूरल लों यह पर एकल है अधि यह उच्छा जाता है सेंसरी जाती इसका नाम क्याला एक और जो इसी विए देखे थुदा गहराई में होता है थ्दा अंगर पहुंचाया है इसको अम्डूब्गोते है और यह बार्दिशन पहुंचाया है इसको अव्यों तो इन दोनों का corresponding इसी के बदल में उते हैं तो इसको आपको फिर आपको इसी जगह ला रहे हैं आप सिर्फ वही शब्द समझ पाते हैं जिन शब्दों को पहले आपने सुना जो शब्द आपने पहले कभी नहीं सुना है वह शब्द जब पहले बार आप सुनते हैं तो आपको आवाज तो सुनाई देती हैं मतलब समझ भी और इसका अलोगा हम लोग कुछ जाता हूँ क्योंकि जुनाई में इन्लों के पास कही सारी ऐसे बच्चे आते हैं वो कहते हैं इसे ट्रायल दोगे लिए कि तो नब कहता है कि चेक करें आपको कही सब्सक्राइए जैख करेंगे कि जो हम कईवारी क्यों चाहते हैं अब हम जावताते हैं लिए यह कुर्ण पढ़ाते हैं इस तरह से वह कि अपना नेचर कोई ना बदले हम जब आपको पढ़ाते हैं तो जाहतर तो हिंदी ही बोलते हैं आपको पहले से जानता नहीं है इसे का पता दे आपके समझ में आएगे अब इसे समझ्में नहीं है फिर आपने पढ़ाते बढ़ा एसिमिलेशन इंग्रिश में कोई श्रभ भूलें अब एसिमिलेशन उसने नहीं सुन रखा तो उसे लगे पाई तो कुछ बोला हुआ नियु पता नहीं क्या बोला निग्रिश्टेशन ने इसिमिलेशन ने आप साफ सुन भी नहीं पाते हैं जब सच्चाई समझी है क्या हिस्तिती होती है तो जब बाहर निकलता है कहता है इसा पूरा समझ करने के आता है पाते हैं क्यों पढ़ाते हैं और उसके मावाब को थे ठीक ने पीचे चलो जाए तो चली जाए कोई अपने बच्चे की गलती नहीं देता है और इस बोल कोई का पढ़ा है माउथ के बच्चे आते हैं दो के बाहर है इसको इसोफेटास को ग्रहणी के वो बढ़ता है इस्टमक को अमाश है इसको छोटी आख बड़ी आख पैंक्रियास को अमाश है और जैसे ही पहनी क्लास वहीं होती है हमने बोला मैंका फूर्ट इस पूर्ट इस सब्स्क्राइब जाता है वो ग्रहणी में जाता है, ग्रहणी से अमासाय में जाके संचय हो जाता है। अब वो इसका वेख करता है। क्योंकि उसने वो शब्द सुन रखी है, तो वहीं समझेगा। हमने जो शब्द बोले वो इंटरप्रेट नहीं करता है। अब बदनाम कौन है? इस सही नहीं करता है। तो क्योंकि माबाब को रखा हमारा रखा रखान लगे परसिल नमबर पाया है। तो यह कई से खराब हो सकता है। यह डिफ्रेंस है। हम सिर्फ उन्हें शब्दों को समझ सकते हैं। जए शब्दों को हमने पहले सुना है। लेकिन अगर आप डटे रहें। कि हमें यही बैठी रहें। तो धीरे-धीरे मुखातिब भी समझ में आएगा। एसिमिलेशन भी आएगा। और तैट्रियास भी आएगा। करी लोग के साथ शुरूर परशानी हुई होगी आपको अमारी आशा को लेकर कि दीरे-दीरे आपने enjoy करने रहें। इस चीज़े बड़ी आएगा। तो सब वही चीज़े हम परएगे। हम आपसे Chinese अगर सामने आके बोलने लगें तो कि आप interpret कर लोगी। आवास चुना ही देगी बस। तो हम बार-बार क्या कहना है। किसार, if you have an experience, then you are aware to interpret. Aware experience नहीं है, तो interpret नहीं देगा। तो ऐसे सब जगे हम सुंगने की बात करें, जिस पर्फ्यूम को जिन लोग का पर्फ्यूम का बड़ा नहीं होता है, वो सुंग के तुरंग रहते कि यह लग पर्फ्यूम है। और हमें पर्फ्यूम का पूर्य हो। और मैं खाली यह पता चलता है, महें रहा है कि नहीं महें। क्योंकि हम differentiate ही नहीं कर सकते हैं। क्या आप जना तो फिर्दॉस लगाए हो कि क्यों को जैस्मीन लगाए हो। अगर आज बहुत नहीं है, तो हम नहीं बता सकते हैं, सिर्फ यह बता सकने हैं, कि आपको महटा। तो यह सब पांचों जक्चार जगा, एक तो रहे गया ना। एक परेंटल लोग में आओ। इसको नाप एन लोग सुमेस निटे की। सुमेस्थेटिक थी, सुमा का मतलब होता है बोडी और एस्थेटिक का मतलब होता है सेंसेशन तो जो बोडी में सेंसेशन हो रहा है, टच, पेन, टेंपरेटर चेंज, ठन, गर्म, क्या है? इसके हैं। तो पांस सेंसरी और गन पांस सेंसरी तो अब आप देख सकते हैं कि सिर्फ कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन कहां-कहां परसीब दीजा आपके एक्जाम का सवाल बहुत कम हुआ मैं आपको इस टॉपिक में समय ज्यादा ले रहा हूं सिर्फ इसमें के इलाबरेट कर लिए पूछा सिर्फ दे जाता है विज्वल सेंसरी एरिया इस फांदिन या परसेप्शन आप टेस्ट अकर्स इंविच लोग आप देसे इस तरह का सवाल परसेप्शन आप दा साउंड का मतलर महसूस करें महसूस का मताब सेंसरी तो कहां उता था आटेम्टर परेडर में दो है आपको दो मैं तो थियोरी नहीं है इसे एक बचा एक स्थ시면 पार इंगे बिटेरीज़े पास एंगे विटेर्य होता है अने यहां पर यह उता है प्रेंगरने हमको इस बाकर दोक्स ब्रोचा एल्यक और सुप्राइजिंग पाएवसर एंजीर姐 को कि दूर नहीं है आप जो लोग लीन हमियों होग हो गुआ कर लेते हैं इस पाचोंबेस तो उसके रुशार हम मोटर रिस्पॉंस यराइट करता हैं हमारी lips के लिए और हमारी tongue के लिए और वो sound को तब्धिम करता है उस प्रिटार के शब्ध और यह हम सीफ्टे पर है दो साथ है समारते बच्चा दो साल पर बोलना शुरू करता है जो हमारा print 80% अबलब हो चुका होता है तो ब्रुकेरियान रस्पॉंसर फॉर स्पीच हम जो बोल ले रहे हैं ब्रदब का कोडिनेशन होता है इतनी जल्दी अंति ए शब्ध फिर दूसरा शब्ध फिर तीसरा अल्पर फिर चौथा अल्पर लगातार सेंक्टेंस पुरा पर राभ बोल जाते हैं तो हमारी lips और tongue पी एक मसल्स का पोरिनेशन है इसको जो यहां से इंटर्प्रेशन होगा जो कमांट दिया जाएगा वही बुलगाता है फ्रेंटल लूप अप्सरिप्राइल हमस्पहर फ्रेंटल लूप अफ्सरिप्राइल हमस्पहर ग्ट शेड ज्थित बना जरे डिल मधन्य हम धो हम देखि est dato is बहु बहुत पिर ढी।ाटस्थ कर जित ब Humः Squee compress the बनानि swimming is present in left cerebral hemisphere in left cerebral hemisphere that is Broca area that is Broca's area next point ब्रॉका फे र apenas प्रॉके हैं जbor केम अरे फ्रय काहते आते हैं प्रीजा आते हैं इसको मोल समयικά आते हैं प्रीजा एक भी आते हैं आते हैं ऑ्रीजा्य करते हैं for muscles of lips and tongue to coordinate them to coordinate them for speech to coordinate them for speech हम जो तो शद आपके सामने बोल है वो चायन हमने पहले कर लिया होता है क्योंकि मैं interpret के कर रहा हूँ कि मैं समें class है ये interpret कर रहा हूँ कि बहुत सारा बच्चा हुझे देख रहा है तो हम शदों का चैन बड़ा अच्छा अच्छा कर रहा है कि सही शद बूले धीने पूले इतार से बोले बूले ताकि जो बच्चा है वो हमारे शब्दों को ते जिसे साफ तरीके से सुन सके तो हम उसी तरह के कमांड यहां से जब्रेट कर रहे हैं और उसी तरह से हमारे जबान और लिप्स का मुव्मेंट हो रहा है और वही शब्द नजर आ रहे हैं जो आप चाहते हैं और अगर पाली थे कोई हैड इंजरी हुजा रहे हैं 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 रहे बेल खोडेन आहदे उसी सांड को करता है इंटरपेटेटियन के करने शब्स next point if a brocaria is damaged if a brocaria is damaged person is not able person is not able तो इस्पीक बट प्रेदिवसे सांट अपन बट प्रेदिवसे सांट अपन यह नहीं आपको पॉइट कर दो जेता मैंने आपको साइब दम पढ़ाया लेकले का धिहां से बहुत थोड़े पॉइट है लेकल से पांच पॉइंट होंगे अच्छे होंगे पहले आपसे कहां कि हमारा जो स्करिक्रम है पूरी ब्रेन का सबसे ज़गा विक्सित पार है दो सेर्टन हेमिस्पेर से बिड़कर बना के लेफ्टन राइट विच अधर बाइट इंटर कनेक्टेट विच अधर कि अधर सेरेभल हमारे शरी की सारी वरेफ्री टे इस और बैंटर एक्रेटर है के लेकिन इसका कंट्रूल कंट्राल एक्टरल भाड़कर है डाइन कि परनोड़कर ओपनरशीद तोफिर अधरी पर का क्टोसिटा से भी-वाइट है जो हमारे जन्मजाज लग्षडों के लिए जिम्मेदा है फिर हम इधार आगे किसी भी सेरिबल हमिस्फेर को दिखें उसका जो तरीफरल पांठ है उसे हम सेरिबल कॉटेक्स करते हैं उसकी सर्पेस में बहुत सारे घुमाओं होगी गठे को संताई कहते हैं हो हार दोगाई जिसा सर्पेस अदे काफी बढ़ गया एंद फॉंस्द नियो त्यूं कि हमारे सेर्फल एविस्पेर यह ग्हीं पर रीजा होता है इसके सर्पल का अगर सर्पेस अधर जाधा होगा तो घ्रेबलच जाधा होगा ऐसारि लोगों का मान्ना है कि जितना जाधा जुए मैंटर करता हैं, motor से फे information जनरेट करता है, लेकि इस motor response से ये डिपेंस करता है आसुत इरिया के interpretation, ये ना तो sensory है, ना motor है, बल्कि area of interpretation है, जिसे हम वास्तों में intelligence कहते हैं, that interpret on the behalf of experiences दो मोरी अंदरा भुबे बादे, सब जैसा आप यहां पर interpretation करेंगे, वैसा ही हम motor response करते हैं, हमारे पांच sensory organ के लिए हमारे cerebral hemisphere में सर्थ अलग अलग जूब में, अलग अलग sensory के लिए है, visual पीछे है, parietal वाले लोग में दो है, somesthetic एन a skin plus taste, और temporal में भी दो है, ordinary और alternate, इन सब का corresponding associated area उन्ही के बगल में होता है, हमें सब जगए लिखा नहीं में तो फिर जादा लग लिए है, फ्रेटल लोग में कोई sensory area नहीं होता है, उसमें सिर्फ motor area होता है, एक specific motor area का नाम दिया आप लोका, area motor speech area, जो समर्तर left hemisphere में पाये जाता वहीं develop था आपका, लेकिं सब जो left hand में डाउन्योज कर रहा है, Sir इसका काम होता है हमारी tongue or lips की जो muscles हैं, उनके बीच में coordination करना, according to interpretation और एक शब्द produce करना, यही damage हो जाएगा, तो आप बोल नहीं पाओगे, आवास जल, आपद हो. That's all I hope you have said.